हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? A very hearty welcome to this mind blowing platform PhysicsWallah. My name is Nupur Sharma और बच्चों आज हम लोग करने वाले हैं a tiger in the zoo. जी हाँ भाई, a tiger in the zoo. भाई आप लोग बच्चों कभी जू गए हो? ठीक है, जू जाते हैं हम लोग, चिड़ियाघर जाते हैं, बहुत सारे एनिमल्स को देखते हैं, बर्ड्स को देखते हैं। हम लोगों का तो बहुत ज्यादा एंटरटेनमेंट हो जाता है, ठीक है, बड़ा मजा आता है हम लोगों को। लेकिन आपने कभी सोचा है कि वो जो एनिमल्स वहां पर कैद होते हैं, ठीक है, उस पिंजरे में बंद होते हैं, उनका क्या हाल होता है वहां पर, वो कैसा फील करते हैं? क्योंकि उन्हें उनके नेचुरल हैबिटेट से, यानी कि जहां वो नेचुरली रहा करते थे, उससे उन्हें बिल्कुल अलग कर दिया जाता है, उनकी फैमिली से, उनकी सोसाइटी से। उनकी भी एक सोसाइटी होती है भाई, वो भी उनका एक, जिसे कहते हैं ना, एक फैमिली होती है, एक उनके रिश्तेदार, फ्रेंड्स जो हैं, ये सब होते हैं, उन सबको वो छोड़कर जो है उन्हें जू में बंद कर दिया जाता है। तो कैसा उन्हें फील होता होगा, किस तरह से जो है वो अपने आप को मजबूर फील करते होंगे कि हम लोगों की सारी की सारी जो ताकत है, जो भी हम लोग कर सकते हैं, वो सब जो है वो सलाखों के पीछे है, इस पिंजरे के पीछे है। तो चलिए आज हम लोग एक ऐसे ही टाइगर से मिलते हैं। देखिए, The poem contrasts a tiger in the zoo with the tiger in its natural habitat. यहां पर भाई इस पोएम में हम लोग क्या करते हैं, टाइगर को कंपेयर करते हैं, जो टाइगर जू में बंद है उसे कंपेयर करते हैं जब वो अपने नेचुरल हैबिटेट में होगा। नेचुरल हैबिटेट यानी कि जंगल, जहां वो रहता है, ठीक है, जहां वो रहता है उसके साथ कंपेयर किया है। ये पोएम जो है, पहले हम लोग जू में मिलते हैं, ठीक है, जू में वो क्या कर रहा है ये देखते हैं, फिर उसके बाद हम लोग जंगल में उसे देखते हैं कि वो जंगल में उसे क्या करना चाहिए, फिर उसके बाद फिर से हम उसे देखते हैं कि वो जू में बंद है और उसका क्या हाल है, उसकी क्या प्लाइट है, ये हम लोग जो है इस पोएम में पढ़ने वाले हैं। भाई बच्चों, जब हम किसी ह्यूमन बीइंग को, किसी इंसान को हम लोग जेल में बंद करते हैं, सलाखों के पीछे जो है वो डाल देते हैं, तो उनकी अपनी गलती होती है, ठीक है, अपनी गलती होती है, इस वजह से उन्हें जेल में डाला जाता है। उनका भी कितना ज्यादा बुरा हाल होता है, हमें उनके लिए भी बहुत बुरा लगता है। लेकिन उन एनिमल्स की सोचिए जिन्हें बिना किसी गलती से सिर्फ लोग अपनी एंटरटेनमेंट के लिए उन्हें सलाखों के पीछे डाल देते हैं, तो भाई उन्हें कैसा फील होता होगा, क्या उनका हाल होता होगा, ये हम लोग को जो है आज जानना है, ठीक है। तो चलिए, He stalks in his vivid stripes, the few steps of his cage, on pads of velvet quiet in his quiet rage. He stalks. वो टाइगर जो है स्टॉक करता है, स्टॉक करता है यानी कि ऐसे चल रहा है, ठीक है, ऐसे चल रहा है। In his vivid stripes, vivid stripes यानी कि उसके बिल्कुल चमकदार एकदम जो उसकी धारियां हैं, स्ट्राइप्स यानी कि जो धारियां उसने धारण की हुई है उसमें चल रहा है वो।
The few steps of his cage, उसका केज यानी कि उसका पिंजरा जो है वो बहुत छोटा सा है, उसमें जो है वो चले जा रहा है, चले जा रहा है, ठीक है। On pads of velvet quiet, किस पर चल रहा है? अपने पैड्स यानी अपने पॉज, अपने पंजे पर। उसके पंजे कैसे हैं बच्चों? वेलवेट की तरह सॉफ्ट है। आपने कभी किसी कैट को या किसी डॉग को जब आप उठाते हैं गोदी में तो उनके पैरों को देखेंगे ना, नीचे से बड़े सॉफ्ट होते हैं, पंजे जो है इनके सॉफ्ट होते हैं। तो वेलवेट से उसे कंपेयर किया गया है कि वो बिल्कुल वेलवेट जैसे हैं। इन हिज क्वाइट रेज, और वो कैसा है, उसका मूड कैसा है बच्चों? क्वाइट रेज। क्वाइट का मतलब क्या होता है भाई? शांत, एकदम शांत। रेज का मतलब होता है गुस्सा। अब भाई कोई शांत भी कैसे हो सकता है और उसे गुस्सा भी कैसे आ सकता है? भाई हमें पता है उसके अंदर गुस्सा तो बहुत ज्यादा है, लेकिन क्या वो अपने गुस्से को दिखा सकता है? नहीं। वो शांति से जो है वो चल रहा है, लेकिन गुस्सा उसके मन में जो है वो बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो ये क्वाइट रेज क्या है? ये क्वाइट रेज बेटा एक पोएटिक डिवाइस है। ये दोनों के दोनों बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्टरी हैं, बिल्कुल ऑपोजिट है मीनिंग में, बिल्कुल ऑपोजिट है, बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्टरी है। तो यहां जो पोएटिक डिवाइस है वो आपका होगा ऑक्सीमोरॉन। आज हम लोग जो है साथ साथ में पोएटिक डिवाइसेस भी कुछ कुछ देखते जाएंगे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा पोएटिक डिवाइसेस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जाम में बेटा आपका आरटीसी आता है, रेफरेंस टू कंटेक्स्ट आता है, उसमें पोएटिक डिवाइस बच्चों पूछ ही लेते हैं, तो आपको ध्यान देना है उसके ऊपर, ठीक है। यहां पर एक और पोएटिक डिवाइस है, लिखा है ही, ही लिखा है। अब हमें पता है कि हम लोग जो है एनिमल्स के साथ ही नहीं यूज करते, कौन सा प्रोनाउन यूज करते हैं? इट। पर यहां ही यूज किया हुआ है, तो यहां क्या किया गया है, यहां टाइगर की पर्सोनिफिकेशन हुई है, उसे पर्सोनिफाइड किया गया है। तो यहां पर जो हमें देखने को मिलेगा वो है पर्सोनिफिकेशन, यानी कि व्यक्तिकरण। व्यक्तिकरण कर दिया गया है टाइगर का, उसे व्यक्ति से कंपेयर किया गया है, इसलिए उसके लिए ही यूज किया गया है। तो देखिए क्या कर रहा है बेचारा, अपने उन पैरों पर, अपने उन सॉफ्ट पैरों पर चले जा रहा है। He should be lurking in shadow, sliding through long grass near the water hole where plump deer pass. अब भाई दूसरे पैराग्राफ में हम लोग क्या देखते हैं कि उसे करना क्या चाहिए, उसे क्या करना चाहिए, he should be lurking in shadow, यानी कि उसे इसे छिपना चाहिए, ठीक है, उसे जो है एक शिकार ढूंढना चाहिए। कैसे? Sliding through long grass, sliding यानी गुजरते हुए, लंबी लंबी घास होती है ना, आपने डिस्कवरी चैनल में देखा होगा, लंबी लंबी घास है, उस लंबी लंबी घास में से जो है वो टाइगर निकलता है, अपना शिकार ढूंढता है, वहां छिपने के लिए उसके बिल्कुल परफेक्ट जगह है। क्यों? क्योंकि उसकी बॉडी पर भी जो है वो क्या है, धारियां हैं, स्ट्राइप्स हैं, और घास भी जो है वो लंबी होती है, तो बढ़िया कोमोफ्लाज हो जाता है, वो बिल्कुल छिप जाता है, पता ही नहीं कर पाते कि पीछे कोई छिपा हुआ है। और वो क्या करता है, नियर द वाटर होल। कहां कर रहा है ये सब? किसी वाटर होल के पास, किसी पानी के सोर्स के पास, कोई पॉन्ड हो सकता है, लेक हो सकती है, कोई रिवर हो सकती है, उसके पास जहां से मोटे ताजे हिरन जो है वो गुजरते हैं। वो जो हिरन है वो क्या है? ये हिरन उसका शिकार है। उसका शिकार करने के लिए जो है वो वहां से उसे गुजरना चाहिए, ये उसे करना चाहिए। वो केज में बैठा हुआ है लेकिन उसे करना तो ये सब चाहिए। He should be snarling around houses at the jungle's edge, baring his white fangs, his claws, terrorizing the village. फिर से बता रहे हैं उसे क्या करना चाहिए। He should be snarling around houses. Snarling का मतलब है गुर्राना, मतलब वार्निंग साउंड्स प्रोड्यूस करना। एक तरह से जो टाइगर गुर्राते हैं उसे किसी घर के आसपास जो है ऐसा करना चाहिए। कौन से घरों के पास? जो बिल्कुल जंगल के किनारे पर है। भाई आपने देखा होगा जंगल के किनारे पर भी कई सारे विलेजेस होते हैं, वो हमेशा भाई डरे हुए रहते हैं कि कभी कोई टाइगर ना दिख जाए, अटैक ना कर दे। बियरिंग हिज व्हाइट फैंग्स, उसे दिखाने चाहिए अपने नोकीले दांत, लंबे लंबे जो उसके व्हाइट कलर के ऐसे दांत होते हैं वो उसे दिखाने चाहिए, और अपने क्लॉज, अपने नोकीले पंजे उसे दिखाने चाहिए। टेरराइजिंग द विलेज। क्या करना चाहिए उसे? विलेज को डराना चाहिए। ये उसका काम है बच्चों, ये इसका नेचुरल काम है, यही तो करता है टाइगर। ठीक है, टाइगर यही करता है। टाइगर का कर्म क्या है? उसका कर्म है भाई शिकार करना, तो उसे <coughs> शिकार करना चाहिए। But he is locked in a concrete cell, his strength behind bars, stalking the length of his cage, ignoring visitors. But he is locked in a concrete cell. वो क्या है? लेकिन वो एक कंक्रीट सेल में बंद है। कंक्रीट सेल यानी कि एक ईंट पत्थर के सेल में, यानी कि उस जो है पिंजरे में, उस सेल समझते हो बच्चों, प्रिजन, उस प्रिजन में जो है वो बंद है। His strength behind bars, उसकी सारी की सारी स्ट्रेंथ, उसकी सारी की सारी ताकत जो है उस पिंजरे में बंद है, उस सलाखों के पीछे जो है वो बंद है। भाई आप लोग देखो भाई, वो अपनी ताकत को दिखा नहीं सकता है। एक बार आप पिंजरा खोल के देखो, वो अपनी सारी की सारी स्ट्रेंथ दिखा देगा, लेकिन उसकी स्ट्रेंथ को जो है वो बंद करके रखा हुआ है। इग्नोरिंग विजिटर्स, वो एक और काम कर रहा है, वो विजिटर्स को जो है वो इग्नोर कर रहा है। भाई क्यों कर रहा है? क्योंकि वो कहते हैं ना कि बादशाह नहीं टाइगर हूं मैं, बादशाह नहीं टाइगर हूं मैं, लोग मुझसे इज्जत से नहीं इजाजत से मिलते हैं। ठीक है भाई, इजाजत से ही मिल सकते हैं। टाइगर अगर इजाजत देगा तो ही लोग उससे मिल सकते हैं, लेकिन यहां तो बस मुंह उठा के चले आते हैं लोग उसे देखने के लिए, अपने एंटरटेनमेंट के लिए देखते हैं टाइगर ये कर रहा है, टाइगर वो कर रहा है। कभी देखा है कि टाइगर ध्यान देता है? आप लोग अगर जू में गए होगे आप डेफिनेटली नोटिस करना, टाइगर हो गया, ये जो लायन है, ये जितने भी मतलब खूंखार कार्निवोर्स जो होते हैं, ये कभी भी ध्यान नहीं देते जो मतलब विजिटर्स आते हैं, वो कभी उनके साथ इंटरैक्ट नहीं करते। क्यों? क्योंकि वो एक तो मन से बहुत ज्यादा उदास होते हैं और वो उनका काम नहीं है लोगों को एंटरटेन करना। ठीक है, तो वो बहुत ज्यादा क्या करते हैं, इग्नोर कर देते हैं जो भी उन्हें देखने के लिए उस जू में आते हैं।
He hears the last voice at night, the patrolling cars, and stares with his brilliant eyes at the brilliant stars. He hears, बच्चों वो आखिरी आवाज क्या सुनता है रात को? आखिरी आवाज जो वो सुनता है रात को वो है पेट्रोलिंग कार्स। पेट्रोलिंग का मतलब है जो गश्त लगाने वाली गाड़ियां हैं उनकी आवाज जो है वो सुन रहा है। गश्त लगाने वाली गाड़ियां भाई जू में रात को जो है बहुत सारी ऐसे कार जो है वो निकलती हैं, गश्त लगाती हैं, देखती है कि भाई सब कुछ जू में ठीक है या नहीं है, कोई एनिमल बाहर तो नहीं निकल गया या फिर कोई यहाँ इंसान तो नहीं छूट गया। तो उन सब की, उन पेट्रोलिंग कार्स की जो है उसे आवाजें सुनाई देती हैं। और वो क्या करता है, और वो घूरता है, वो स्टेयर करता है अपनी ब्रिलियंट आंखों से। यहां ब्रिलियंट का मतलब क्या है? यहां ब्रिलियंट का मतलब हो गया स्पार्कलिंग, चमकती हुई आंखें। अपनी चमकती हुई आंखों से वो देखता है चमकते हुए तारों को। आपने देखा है कभी किसी एनिमल के ऊपर तुम फ्लैश लाइट मारो, ठीक है, कभी भी उन, उनके ऊपर लाइट पड़ती है। डिस्कवरी चैनल में भी आप लोग देखते हैं कि रात की जब शूटिंग होती है तो उनकी आंखें कैसी रेड सी नजर आती है ना, बहुत स्पार्कलिंग सी नजर आती हैं। तो वैसे ही तारे होते हैं, तारे भी बहुत ज्यादा चमकते हैं। तो अपनी चमकते हुई आंखों से वो चमकते हुए तारों को देखता है। ये जो आखिरी पैराग्राफ है ये बता रहा है कि टाइगर कितना ज्यादा लोनली है। भाई अगर वो अपने नेचुरल हैबिटेट में होता, जो उसे आखिरी आवाजें सुनाई देती, वो शायद अपनी फैमिली की होती, ठीक है, अपनी फैमिली की होती या फिर उस शिकार की होती जो करा रहा होता पेन में, ये सब आवाजें उसे सुनने को मिलती। लेकिन यहां उसे ये सब सुनने को मिल रहा है। वो जो आखिरी नजारा देखता है वो अपनी फैमिली को नहीं देखता, अपने घर को नहीं देखता, वो देखता है सिर्फ तारों को। तारे भी उसकी तरह अकेले हैं और वो भी बहुत ज्यादा अकेला है। तो ये हमें बताता है कि टाइगर का क्या हाल है यहां पर। तो थोड़ा सा इसका एक माइंड मैप भी बना लेते हैं। देखिए <clears throat> समरी इसकी देख लेते हैं। The tiger moves up and down in its cage, he is filled with rage but is helpless. He should have been in the jungle chasing deer, but is in a cage looking out the stars and ignoring the visitors. भाई यहाँ पर टाइगर को कंपेयर किया गया है। टाइगर जो है वो अपने केज में चले जा रहा है, स्टॉक कर रहा है बेचारा, ऐसे ऐसे चले जा रहा है, चले जा रहा है, जो थोड़े से उसके स्टेप्स हैं उसके जो है, और उसके पास कोई काम नहीं है, वो बस विजिटर्स को इग्नोर कर रहा है, वो बहुत ज्यादा हेल्पलेस है। यहाँ हेल्पलेसनेस शो की गई है टाइगर की। टाइगर जो है वो बिल्कुल हेल्पलेस है, उसके पास जो है कुछ नहीं कर सकता वो, ठीक है, उसे कैद करके रखा गया है और उसे जो है वो जंगल में होना चाहिए, उसे डियर के पीछे, उसे किसी हिरण के पीछे भागना चाहिए। उसे जो है वो क्या करता है, तारों को देखता रहता है, ठीक है, तारों को देखता रहता है और उन पेट्रोलिंग कार्स की जो है वह आवाजें सुनता रहता है। तो ये जो है वो टाइगर के साथ हो रहा है। तो टाइगर के लिए एक तरह से बहुत ज्यादा सिंपैथी जो है हमें हो जाती है। तो वही थीम भी है। थीम क्या है यहां पर?
थीम देख लेते हैं हम लोग। थीम है the poem conveys the message that the real home of wild animals is the natural habitat. भाई ये पोएम कन्वे क्या करना चाहती है? ये पोएम कन्वे करना चाहती है कि जो एनिमल्स होते हैं उनका असली घर जंगल है, उनका नेचुरल हैबिटेट जंगल है, उन्हें उससे बाहर नहीं निकालना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल बाहर नहीं निकालना चाहिए, उन्हें वहीं रखना चाहिए। इससे मुझे एक बहुत छोटा सा इंसिडेंट याद आ गया। एक बार मेरे एक हिंदी के टीचर थे, तो वो <clears throat> हिंदी के टीचर हमें एक इंसिडेंट सुनाते हैं। वो कहते हैं कि, अ, घर में उनकी जो है वो मम्मी थी और उनका छोटा सा बेटा था, ठीक है, यानी कि वो अपनी दादी के साथ था। तो उनकी जो है मदर दौड़ती हुई आती है और वो छोटा सा उनका बेटा होता है, उसको लेके जाती है वो गोदी में, और वो पूछते हैं क्या हुआ, आप इतनी जल्दी में उसे कहाँ लेके जा रहे हो? तो वो कहते हैं कि मैं ना इसे बंदर दिखाने के लिए लेके जा रही हूँ। कह रहे बंदर, ला बंदर को क्या देखना, ठीक है। तो वो नहीं नहीं मैं इसे बंदर दिखा के लाती हूँ, क्योंकि बंदर जो है ना वो, अ, पता नहीं वो बाद में देख पाएगा कि नहीं देख पाएगा, मतलब <laughs> वो होता है ना कि आजकल जो है सारे एनिमल्स जो है वो खत्म हो रहे हैं, तो वो उसे बंदर दिखाने के लिए ले जाती हैं। तो सर और जो वो आंटी होती है उनकी मदर की जो है वो डिस्कशन चल रही होती है। वो कहते हैं कि उनकी अम्मी कहती है अरे भाई बंदर तो मैंने दिखा दिया, लेकिन ये बंदर जो है ना यहाँ बहुत उत्पात मचाएगा, ये बहुत ज्यादा जो है ना नॉटी होते हैं बंदर, ये करेंगे वो करेंगे, हम लोग जो है ना वो मतलब ये हमारे घरों में आ गया, बहुत ज्यादा जो है वो गड़बड़ हो गई है। तो सर क्या कहते हैं, सर कहते हैं मैंने उनसे कहा कि ये जो बंदर है ये हमारे घर में नहीं आया है, हम बंदर के घर पे आ गए हैं, हम जो है वो बंदर के घर पे आ गए हैं। वो कहते हैं कि भाई हम लोग नोएडा में रहते हैं, यहाँ नोएडा में जो है पहले जंगल ही जंगल थे, अब जो है वो अपार्टमेंट्स आ गए हैं, ठीक है। पहले जो है ये घर उसी का था, हमने इसके घर में जो है मतलब इसका जो घर था, इसका जो जंगल था, उसमें हमने बिल्डिंग्स खड़ी कर दी हैं, यहाँ हमने कंक्रीट के जंगल खड़े कर दिए हैं, ईंट पत्थर के जो है वो जंगल खड़े कर दिए हैं, और यहाँ पर जो है ये बंदर आया, ये तो अपने ही घर में आया है, हमारे घर में नहीं आया। तो यही है बच्चों, यही हो रहा है, या तो उनको जू में डाल दिया जाता है या फिर जब पेड़ काट दिए जाते हैं तो भी उनका नेचुरल हैबिटेट उनसे छिन जाता है। तो यहाँ ये पोयम एक तरह से आपको जो है वो कन्वे कर रही है कि इस तरह का काम नहीं करना चाहिए। अच्छा, यहाँ एक चीज और है बच्चों, यहाँ आपको पोएट का नाम याद रखना है। पोएट का नाम क्या है? लेस्ली नॉरिस, ठीक है। लेस्ली नॉरिस ने जो है यहाँ पे इसे लिखा है, पोएट हो गई हमारी लेस्ली नॉरिस। ओके, पोएट का नाम भी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इमेजरी क्या है यहाँ पर, टोन कैसी है? The tone of the poem is sympathetic towards the plight of the caged animals. जैसे कि मैंने आपको बताया, बहुत सिंपैथी क्रिएट करने के लिए जो है ये पोएम बनाई गई है कि आप सिंपैथी रखें। जब आप आगे से कभी जू में जाएं तो आप टाइगर को कैसे देखें, आपको टाइगर का प्लाइट भी समझ में आए, ठीक है। सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए आप ना देखें उसे, आपको उसका दुख भी नजर आए। भाई राइमिंग स्कीम है यहाँ पर ए बी सी बी, ठीक है, ए बी सी बी जो है इसका राइमिंग स्कीम है। राइमिंग स्कीम मैं आपको बता दूंगी एक बार कि कैसे देखते हैं, ठीक है।
अब आगे मैंने आपको थीम बता दी है, पोएटिक डिवाइसेस जो है जो मैंने आपको बताए, उसके अलावा जो पोएटिक डिवाइसेस यहाँ पर है वो है रिपीटिशन। भाई आप लोग स्टार्टिंग में जो फर्स्ट पैराग्राफ है उसमें आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर वेलवेट क्वाइट और क्वाइट रेज, और एंड में है ब्रिलियंट आईज ब्रिलियंट स्टार्स। अब यहाँ पर क्वाइट और क्वाइट जो है वो रिपीट हो रहा है, यहाँ पर brilliant and brilliant is being repeated, तो ये आपकी रिपीटेशन है, ठीक है। आगे एजोनेंस आपको दिखती है in his vivid stripes. In his vivid stripes में आपको एजोनेंस दिखती है। एजोनेंस का मतलब हो गया repetition of the vowel sound. Vowel है यहाँ पर आई, आई जो है वो आपको यहाँ पर रिपीट होता हुआ नजर आ रहा है कई बार इन हिज विविड स्ट्राइप्स, तो ये एजोनेंस हो गई। आगे मेटाफर, यहाँ पर मेटाफर क्या है? पैड्स ऑफ वेलवेट क्वाइट। उसके पैरों को किससे कंपेयर किया गया है? वेलवेट, यानी कि ये टाइगर के जो सोल है, टाइगर के जो पंजे हैं, सोल होता है पंजा, पंजे को किससे कंपेयर किया है? वेलवेट से। Have been compared to the velvet, ठीक है। और भी पोएटिक डिवाइसेस हैं जो भी आपको समझ में आएंगे, नीचे मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में कि आपको और कौन से पोएटिक डिवाइसेस इसमें मिले। तो चलिए एक चीज और है, मैं आपको फटाफट से बता देती हूं कि हमें राइमिंग स्कीम कैसे देखते हैं हम लोग, ठीक है। राइमिंग स्कीम के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग जो लास्ट का वर्ड है उसे अंडरलाइन कर देंगे, शैडो ग्रास होल पास, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ए, शैडो के आगे हमने लगा दिया ए, ठीक है। अब ए के साथ क्या ग्रास राइमिंग है? राइमिंग समझते हो ना बच्चा, राइमिंग का मतलब क्या होता है? ग्लास क्लास, ठीक है, ग्लास क्लास, टिन पिन, तो ये जो है वो राइमिंग है। वैसे ही क्या शैडो और ग्रास राइमिंग है? नहीं, शैडो के आगे हमने ए लगाया, ग्रास के आगे हम लोग बी लगा देंगे, ठीक है, बी लगा देंगे। अब ग्रास और होल क्या मैचिंग है? राइमिंग है? नहीं, राइमिंग नहीं है, इसके आगे हम लोग सी लगा देंगे। अब पास के साथ ना तो सी राइमिंग है ना ही ए राइमिंग है, ग्रास के साथ वो राइमिंग है, तो यहां लगेगा B, A B C B. और वैसा ही हर एक पैराग्राफ में है। Stripes cage quiet rage, stripes के साथ ए, ये इसके साथ नहीं हो रहा तो बी, क्वाइट जो है वो नहीं हो रहा तो सी, पर केज और रेज मैच हो रहा है तो B, A B C B, ये है आपका राइमिंग स्कीम, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं। राइमिंग स्कीम क्यों बनाए जाते हैं? तो क्रिएट अ रिदम, रिदम जो है वो बनी रहे, आपका म्यूजिकल से बन जाए जो है वो पोएम, ठीक है। तो चलिए आई होप आपको जो ये पोएम है वो समझ में आ गई है और थोड़ी सी सिंपैथी आपके मन में आई होगी इस टाइगर के लिए। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, till then bye bye, take care.